आप सुन रहा हैं एक लिफाफा में मालकुडी डेस की कहानिया और आज की कहानिया गेटमैन का ही नाम यह दूसरा हिस्सा अगर आपने इसे पहले की कहानी नहीं सुनी है तो आप उपर कार्ड पे क्लिक करके पहला हिस्सा सुन सकते हैं तो फिर चलिए देखते हैं आगे कहान देख कर पूछने लगी, क्या बात है, ये तुम्हारे हाथ में क्या है, घुटी से आवाज में उसने कहा, ये रिजिस्ट्री आई है, और चिट्थी उसके और फेक दी, क्या है इसमें, मुझे क्या पता, हमारी बरबादी की खबर हो सकती है इसमें, ये कहकर वो फूट पतनी उसे एक मिनट देखती रही, फिर कुछ जरूरी काम निप्टाने घर में चली गई, कुछ दिर बाद वो वापस आई, तब भी उसका यही हाल देख कर कहने लगी, खोल कर क्यो नहीं देख लेते इसे, किसी से ले जाकर पढ़वा लो, इस पर तो डर के मारे उसने पतनी साहब ने क्या कुछ कहा हो, तो दफतर जाकर उने से क्यों नहीं पूछ लेते, मैं, मैं दफतर जाओं, मैं तो वहाँ अब अपनी शकल भी नहीं दिखाऊंगा, वो धीरे धीरे बोलता रहा, सारी जिंदगी मेरे खिलाफ एक भी बात नहीं गई गई, और अब वो का अपनी लगा, मैं, मैं जानता था, दफतर का मॉडल बनाकर मैं परिशानी मोल ले रहा हूँ, पहले भी जब मैं कुछ बनाकर ले जाता था, तो सारा दफतर एकटा होकर तारीफ करने लगता था, ये सब भी साहब के कानों में जरूर पहुचा होगा, यही सब कहता, चिट् अची पर घूमता, जो साफ सुत्री सैनिक के उसके जंदगी को देखकर लोगों को बहुत अजीब लगता था, उसकी पतनी की मानसिक शानती भी समाप्थ हो गई थी, और वो भी पती के लिए बहुत चिंतिद रहने लगी थी, उसे जो भी मिलता, उससे वो यही सवाल करता इस पत्र में क्या है, मुझे बताओ, लेकिन वो इसके लिए तयार नहीं होता था कि पत्र खोल कर देखें कि उसमें क्या लिखा है अंद में यही हुआ कि सिंग ने एक्सरे वाले अस्पताल का पता लगाया, जो रेस कोर्स रोट पर था, जब वो फाटक पर पहुचा, तो देखा कि वहाँ गाडियों की लाइन लगी थी, और बाहर एक गोर्खा सिपाही खड़ा था सौफर पर बैटे बहुत से लोग पत्रिकाएं और पुस्तके पढ़ रहे थे, उन्होंने सिंग की तरफ एक हलकी नजर डाली और फिर पढ़ने में लग गए, वो दर्वाजे पर असमंजस के स्थिती में खड़ा रहा, ये देखकर एक सहायक उसके पास आया और पूछने लगा, तुम्हें क्या चाहिए? सिंग ने उसे सलूट किया और चट्थी सामने बढ़ा कर पूछने लगा, मैं जानना चाहता हूँ कि इसमें क्या है? सहायक ने कहा कि खोल कर देख लो, लेकिन सिंग ने कहा, लोगों ने कहा है कि आप इसे खोले बिना बता सकते हैं कि इसम क्या लिखा है? आप कहां से आ रहे हैं? सिंग ने उसे अपनी जिंदिगे का पूरा ब्योरा दिया और अंत में कहा, मैंने जिंदिगी भर बिना शिकायत के नौकरी की है, अब मुझे लगता है, इसमें मेरे लिए कोई परिशानी छिपी है, ये कहते हुए उसकी आँखों म और भी बहुतों ने ये सुनकर किया था, फिर मुस्कराकर कहा, घर जाकर आराम करो, तुम्हारी तबेट ठीक नहीं लगती, जाओ, घर जाओ, आप मुझे ये नहीं बता सकते, कि इसमें क्या लिखा है? बहुत दैनिये होकर उसने फिर कहा, सहायक ने पत्र हाथ में लेकर उसे देखा और पूछा, मैं इसे खोल सकता हूँ? नई, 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 सिंग ने जपट कर पत्र उसके हाथों से ले लिया, उसकी आखों में दहशत दिखाए देने लगी थी, और लोगों ने भी सेर उठा कर उसे देखा और मनोरंजन के भाव से मुस्कुराए, सहायक ने न अब, मुझे ऐसे क्यों देखते हैं? क्या मैं सच मुझ पागल हूँ? दिमाग में ये शब्द आते ही, वो एका एक सड़क के बीच में ही रुक कर खड़ा हो गया, और चिला कर कहने लगा, तो ये बात है, यही बात है, मैं पागल हूँ, पागल। उसने खुश होकर सिर हिलाया, जैसे पूरी सच्चाए उसके समझ में आ गई है, अब वो जान गया है कि लोग उसे अजीब नजरों से क्यों देखते थे? वाह, अरे वाह, ये कहकर वो हसने लगा, इससे उसे काफी चैन मिला, मैं पागल हो गया था, और मुझे इसका पता ह नहीं था, वो पिछले दिनों के बारे में सोचने लगा, एक एक दिन की सभी घटना है, जब से उसने खिलोने बनाना शुरू किया था, उसकी आखों के सामने से गुजरने लगी, पच्चिस साल की इजददार नौकरी करने के बाद भला कौन आदमी खिलोने बनाना और सडक पर दोड़ना शुरू कर दिया, लोग उसे देखने के लिए रुख गए, तो चिला कर कहने लगा, मुझ पर मत असो, मैं तो पागल हूँ, कौन जानता है, तुम भी अगर मेरी तरह खिलोने बनाने लगो, तो पागल हो जाओगे, ये कहकर वो भीड के बीच चिला करके इनका मनोरंजन करू, वो जमीन पर हाथ पैरों के बल चल कर गुर्राता हुआ, बच्चों की तरफ जाने लगा, जब वो घर पहुचा, उसके हालत बुरी हो रही थी, पतनी मसाला पीज रही थी, उसे देख कर बोली, ये क्या तमाशा है, उसके बालों में धूल भरी और सारा शरीर कीचर से सना था, वो ठटे मार कर हस रहा था, इसलिए बोल भी ने पा रहा था, पता है, पता है क्या हुआ, क्या हुआ, मैं भागल हूँ पागल, अब मुझे पता चल गया, उसने कोने में रखी टोकरी उठाई, और उसमें से मिट्टी लेकर एक टोब बनाया, फिर उसे सिर पर लगा लिया, नीचे जमीन पर नए बनाए खिलाउने रखे थे, पिछली दफ़ा दफतर जाने के बाद से उसने एक गाउं का मॉडल बनाना शुरू किया था, इसमें एक सड़क भी थी, लाल टाइलों से बने मकान थे, नारियल के पेडों पर हरे फल लटक रहे थे, और ते रंग विरंग या साड़ी पहने, सिर पर पानी से भरे बरतन लिये जा रही थी, ये प्रिणना उसके अपने बचपन के दिनों की यादों से, जो उसने गाउं में व अपने पास रखेगा, ये मेरे बचपन की यादगार है, इसे मैं किसी नुमाईश में रखेगा, इसके लिए मुझे मेडल मिलेगा, वो खजाने की तरह इसके रक्षा करता था, जब ये गीला था, वो अपनी पतनी को इसके दस गस दूर भी चलने नहीं देता था, कहता थ इससे दूर रहना, इस गाउं तक तुम्हारे पैरों की धूल नहीं पहुशनी चाहिए, अब पागल की तरह उसने इसे देखा, फिर पैर उठा कर उसे कुचलना शुरू कर दिया, बहुत जल्द सारा मॉडल रंगीन टुकडों की धेर में बदल गया, मिट्टी अभी तक क अच्छा लगे तो खा जाओ, ये बहुत अच्छा गाउं है, इसके बाद वो फिर बाहा निकल गया, पागलों की तरह सडकों पर टहलने लगा, फिर रुग गया, आराम से एक एक कदम उठा कर धीरे धीरे चला, गहरी सास खीची, सिर पर टोप लगा था, जिसके भीतर से स चिठी दवाए, सिर आसमान की तरफ उठाए, वो मार्केट रोड पर इस तरह आगे बढ़ने लगा, मानो दुनिया का मालिक हो, उसके पागलपन ने उसे असीम सौतंतरता, शक्ती और उत्साह प्रदान कर दिया था, लोग उसे देखकर हस रहे थे, मजाग कर रहे थे, पर पंतु उस पर किसे बात का कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा था, चलते चलते उसकी नजर सामने खड़े खंबे पर लगे एक बल्ब पर पड़ी, उसे देखकर बोला, अरे पपी ते जतना बड़ा बल्ब, वो बहुत दिन से पत्थर मार कर इसे तोड़ने का विचार किया करता था, पर हिम्मत नहीं पड़ती थी, अब पागलपन की जोक ने उसमें वो साहस और उत्सा पैदा कर दिया कि ये काम कर डाले, उसने जमीन से पत्थर उठाया और निशाना साध कर बल्ब की दिशा में फेक दिया, बल्ब फूट गया और उसके आवाज उसे संगीत की तरह लगी, एक सिपाही दोड कर आया और उसका कंदा पकड़ कर बोला, ये क्यों किया, उसने गुस्से में भर कर जवाब दिया, मुझे पपीते का शीशा तोड़ना अच्छा लगता है, सिपाही बोला, मेरे साथ पुलिस स्टेशन चलो, अरे हाँ, मैं जब मेसोपुटा उन्होंने मुझे एक दफा आधे राशन में रख दिया था, ये कहता हुआ, वो पुलिस स्टेशन की ओर चल पड़ा, बीच में रुका, सिर एक तरफ मोड़ा और बोला, ये सड़क सीधी नहीं है, कई गाड़ियां और साइकले उसकी तरफ आ रही थी, इन सब में उसे कमि दिखाई दे रही थी, उन्हें वो ये बाते बताना चाह रहा था, वो सड़क के बीचो बीच रुक गया, हाथ फैलाए और चला कर बोला, रुको, रुक जा, गाड़ियां रुक गई, साइकलों पर सवार लोग नीचे उतर आये, और उसने भाशर देना शुरू किया, मैं जब मेसोपुटामिया में था, दोस्तो, मैं तुम्हें वो बाते बताऊंगा, जो तुम्हें पता नहीं है, सिपाही ने उसे किनारे की तरफ खेचा और गाड़ियों को आगे बढ़ने का इशारा किया, एक साइकल वाला उसे ध्यान से देखकर उसके तरफ आया और बोला, अरे ये तो सिंग है, वही अपना सिंग, अरे तुम ये कैसे कपड़े पहने हो, तुम्हें क्या हुआ है भाई, पागलपन की रौ की धुंदली हुई नजर से भी वो इस वेक्ति को पहचान गया, ये तो दफ्तर के अकाउंटेंट थे, उसने आदत के मुताबिक सीधे पर आगे इशारा किया, और अकाउंटेंट को उसके हाथ में वही पत्र दिखाई दे गया, उसने लिफाफा पहचान लिया, हाला कि ये तुड मुड़ गया था, और मिट्टी से भी सन गया था, सिंग, तुम्हें ये खत मिल गया, मिल गया सर, लेकिन आप जाईए, इस बा ये कहकर उसने लिफाफा खोल दिया, और पत्र निकाल कर जोर से पढ़ने लगा, जनरल मैनेजर को आपके भीजे मॉडल बहुत कथातमक लगे हैं, और इनके लिए वे आपको सौ रुपे के इनाम की घोशणा करते हैं, वे आशा करते हैं कि इससे आपको ये काम करने का प् प्रगती करते रहेंगे, पत्र अंग्रेजी में था, इसलिए उसका पूरा अनुवाद करके भी उसे सुनाया गया, और पत्र के साथ सौ रुपे का जो चेक नत्थी था, वो निकाल कर उसे पकड़ा दिया गया, ये तमाशा देखिने बड़ी भीड़े कट्ठा हो गई थी सिंग ने पत्र अपने आँखों से लगाया, सिर पर हाथ मारा और जोर से बोला, सर आप बताईए, मैं पागल हूँ या नहीं, तुम बिलकुल ठीक लग रहे हो, तुम पागल बिलकुल नहीं हो, एकाउंटिन ने कहा, सिंग ये सुनकर उसके पैरों पर गिर पड़ा, और आँखों में आँसु भर कर बोला, सर आप आप देउता हैं, जो मुझे पागल नहीं कह रहे हैं, ये सुनकर मैं बहुत खुश हूँ, अक तगो और गिराए, और पूछने लगे, अब क्या बना रहे हो कलाकार, कुछ नहीं सर, अब कुछ नहीं बनाता, ये भले आदमी का क नहीं है, ये कहकर उसने पैसे लिए और तीस कदमों से बाहर निकलाया, तो ये थी गोविन सिंग की कहानी, अगर थोड़ा सा आत्मविश्वास दिखा कर, इसने पहले ही पत्र खोल लिया होता, तो कोई दिक्कत ही नहीं होती, और ऐसा ही कुछ होता है आपकी हमारी जिन्दगी में, अगर ये कहानी सुनकर, आप अपने जीवन की किसी घटना को याद कर रहे हैं, तो हमारे साथ जरू शेर कीजिए नीचे कॉमेंट बॉक्स में, अगर आपको ये कहानी पसंद आई, तो लाइक बटन दवाईए, और अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए, और एक लिफाफा की आने वाली कहानीों के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगली कहानी के साथ